हाई फ्रेंज आप सब कैसे हैं मैं रस्मी स्टारिस ब्यूटी आज हम एक ऐसा अमेजिन फेस्ट पैक बताएंगे आपके चेहरे के पिंपल्स एकने जूरियां जाईयां सब्सक्राइब का सलूशन इस पैक में मिल जाएगा साथ ही साथ आपकी स्कीन को ब्रैटन करने में भी हेल्प करें तो चलिए इस वीडियो को सुरू करते हैं सुरू करने से पहले मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा इसी तरह से और भी वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और फ्रेंड और फैमली साथ मेरा वीडियो सेयर कीजिए तो चलिए इस वीडियो को हम सुरू करते हैं एक चमच हमने मसूर का दा लिया है एक चमच चावल साथ बादाम हमने लिया है इससे हमें मिक्सर गांडर में डाल कर फाइन पॉडर तयार कर लेना है अब हम पाइक बनाएंगे इसके लिए हमें दो चमच पॉडर चाहिए जो हमने चावल दाल बादाम पीसा था उसका पॉडर दो चमच रो मिल्क इससे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे इसका स्मूद पेष्ट रेडि कर लेंगे हम पैक हमारा रेडि हो चुका है अब हम अप्लाए करेंगे ब्रस की मदब से पुरी फेस पे इस पैक को अप्लाए कर लेंगे चावल इसकीन को ब्रैटन बनाता है मसूर दाल इजेन की तरह काम करता है आपकी इसकीन के दाग धबे संटे intersections पिम्पल्स एकने जूरियाँ ज्ञाईयों को खत्मे करता है आपकी सकीन को टाइटण अप बनाता है बादाम में बिटमिन मिनिरल्स प्रोटीन जैसे गुड़ पाए जाते हैं जो आपके चेहरे को निखाने का काम करता है और इसकीन के ड्राइनेस को भी दूर करता है आपके स्कीन को सॉप्ट और सफल बनाता है अच्छे से हम पूरे फेस पर इसे अप्लाई कर लेंगे थोड़ा सा पैक हमारा बच गया था इसलिए हमने नेक पर भी इस मसाज करेंगे इसे क्या होता ना हमारे स्कीन पर डबल निखा रहाता है मसाज करने से इसलिए ध्यान रहे कभी भी फेस पैक लगाए तो डारेक्ट फेस को वास ना करें इसे पांच मिनट के लिए सर्कुलर मुसर में मसाज करें इसके बाद फेस को वास कर ले इस पैक को ल सपल बनता है आपका इसकी अब अपने फेस को हम वाश कर लेंगे वाव मेरा फेस कितना सॉफ्ट लग रहा है एक बार ही लगाने से मेरे फेस पे कितना अच्छा ग्लो आया है अगर आप भी ऐसा ग्लो चाहती है तो इस पेक को हथे में दो बार जुरू ट्राइ कीजिएगा मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा इसी तरह से और भी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तब तक के लिए बाई शी यू